Everyone, welcome to my YouTube channel Educo Classes. My name is Manish और आप देख रहे हैं Educo Classes को। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे KVS एग्जाम 2023 जो हो रही है, पीजीटी इंग्लिश की डिस्कस करेंगे, जिसमें आज हम NCERT Hornbill से SILK ROAD टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, इसमें हम उन सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने वाले हैं जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है KVS PGT English के लिए, जो आगामी टू ट्वेंटी थ्री फेब को होने वाली है एग्जाम्स। तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Summary, आपको बताएंगे कि उन कौन-कौन से क्वेश्चन, किस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो और आप अच्छा स्कोर कर सकें अपने एग्जाम्स में। तो बिना डिले के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं Summary. आखिर ये SILK ROAD जो है, नाम तो आप पहले से जानते हैं, ये एशिया कॉन्टिनेंट में जो चाइना से होकर यूरोपियन कंट्री, यूरोपियन कंट्री को कनेक्ट करती थी। यहाँ पर बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन थे इस रूट से आते जाते थे। तो इसमें जो Author हैं वो आखिर इस सिल्क रूट को, SILK ROAD को आखिर उन्होंने क्यों चुना, इसके पीछे उनका इंटेंशन क्या था। ये जो एक जर्नी है और उस जर्नी के बारे में इन्होंने डिस्कस किया है, बताया है कि जब वो जर्नी स्टार्ट करते हैं और क्यों स्टार्ट करते हैं और क्या-क्या समस्याएं आते हैं, इस सारी चीज़ों को आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और उन सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी करेंगे जो आपके एग्जाम्स में आने वाली है। दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे कि इस SILK ROAD का राइटर का नाम जो इम्पोर्टेंट होता है, तो राइटर का नाम निक मिडल्टन है। राइटर जो आप याद कर लेंगे, निक मिडल्टन जो है वो अपना जर्नी स्टार्ट करते हैं माउंट कैलाश के लिए। दूसरा चीज़ हम जानेंगे कि आखिर इन जर्नी करने के पीछे कारण क्या था। तो ये जानना चाह रहे थे, बहुत सारे बहुत लोगों से इन्होंने सुना था इस कैलाश पर्वत यानी कैलाश, माउंट कैलाश के बारे में, एक स्पिरिचुअल प्लेस है और लोगों के माउथ से, लोगों के मुंह से इन्होंने सुना था कि बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी को शो करती है। तो आखिर ये क्यों है, आखिर इसके पीछे कारण क्या है? तो इसी सबको ढूंढने के लिए इन्होंने ये जर्नी को स्टार्ट किया था और वो चाहते थे कि इस स्पिरिचुअल प्लेस पर मीन्स माउंट कैलाश पर जाकर वो एक कोरा परफॉर्म करे। तो ये कोरा क्या होता है, तो इसको भी हम लोग समझेंगे इसमें आगे, तो देखते हैं, ठीक है। तो क्या मिडल्टन जो है, निक मिडल्टन, क्या अकेले जाते हैं? नहीं दोस्तों, वो अपने एक दोस्त टेस्टेन को ले लेते हैं और एक डैनियल जो उनका गाइडर होता है उनके साथ जाते हैं। और वो सारे जो गाइडर्स होते हैं वो गाइड करते हैं कि आपको मैं उस रास्ते के साथ लेकर चलूँगा जो काफ़ी इजी होगा और आप जल्दी पहुंच जाएंगे। कंडीशन ये रहता है कि स्नोफॉल ना हो तब। लेकिन जब वो रास्ता तय करते हैं तो उनके बहुत सारे ऐसी चुनौतियों को सामना करना पड़ता है, बहुत सारे ऐसे परेशानियों को सामना करना पड़ता है जिससे उन वो सारे अपने इस राइटिंग में वो अपने को बताते हैं, वो क्या-क्या परेशानियों का सामना करते हैं। फिर वो उस सारे सुंदरताओं को, जैसे कि मानसरोवर झील, डार डारचेन झील झील है जो उसको देखते हैं सुंदर, उसकी सुंदरता को, तो उसके बारे में वो एक्सप्लेन करते हैं, वो अपनी परेशानियों को बताते हैं, वो सारे <clears throat> जो जर्नी है उस उसकी अनुभव को यहाँ पर वो बताते हैं। तो आगे हम देखेंगे कि क्या-क्या समस्याएं हैं और कैसे-कैसे चीज़ों को कहाँ स्टॉप करते हैं, ठीक है। तो अपने वो जो जर्नी है राबू, राबू नाम के जगह से स्टार्ट करते हैं और वो सिल्क वो माउंट कैलाश तक निकलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये मेंशन है राबू, राबू एक जगह है जहाँ से वो स्टार्ट करते हैं। फिर आगे देखते हैं कि लामा, लामा जो है <clears throat> लामा उनको एक गर्म कपड़ा देते हैं ताकि वो उस कपड़े को लेकर आगे के रास्ता आसानी से तय कर सके। वो गर्म कपड़ा इसलिए देते हैं ताकि उनको आ, मालूम होता है कि आगे बहुत ठंड होने वाली है, इसलिए राइटर्स को यानी मिडल्टन को वो गर्म कपड़े देकर विदा करते हैं, ठीक है। जब वो रास्ते में चलते हैं तो आगे एक जंगली गधे, चरवाहा, जंगल, इस तरह के चीज़ें को सामना करना पड़ता है और वो आगे बढ़ते हैं। जब वो आगे बढ़ते हैं तो पहाड़ी तक पहुंच जाते हैं। तो वहाँ पर पहुंचने के बाद एक अंधेरे तंबू को देखते हैं, ठीक है ना। और वहाँ पर बहुत सारे जो खाना बदोश के घर थे और तिब्बती मस्टिफ के जो मस्टिफ जो होते हैं वो टेंट की रखवाली कर रहे थे। जब उनके पास पहुंचते हैं तो वहाँ पर बहुत बड़े-बड़े जबड़े वाले कुत्ते होते हैं जो उनके कार के पीछे दौड़ पड़ते हैं, ठीक है। जैसे वो घाटी में प्रवेश करते हैं तो वो बर्फ से ढके पड़े पहाड़ और नदियों को देखते हैं और वो आगे की ओर बढ़ते जाते हैं। ये सारे चीज़ें को एंजॉय करते हैं और आगे की ओर बढ़ते जाते हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि पहाड़ की ऊंचाई जैसे जैसे बढ़ती है और पहाड़ की जो रास्ता होती है वो काफ़ी उबड़ खाबड़ होती है, जिगजैग होती है, है ना, स्लिपरी होती है। तो जैसे जैसे ऊपर बढ़ते हैं वहाँ पर लेखक एक दबाव महसूस करते हैं, है ना। तो उन्हें मालूम चलता है कि वो लगभग 5210 मीटर ऊपर पहुंच चुके हैं, यानी 5 किलोमीटर ऊपर पहुंच चुके हैं। और जो जो ये पूरा जो बाघा है वो बर्फ़ से भरी हुई है, उसको साफ करते बा, बाघा का मतलब जो उनके गाड़ी होती है उसके बारे में बात किया गया। तो आपको यहाँ पर 2-3 पॉइंट याद रखनी होगी। आपको क्वेश्चन जो मैं बताऊंगा उसमें पूछेंगे भी कि वो कितने मीटर तक पहुँच चुके थे और वो कैसा फील कर रहे थे, ठीक है ना। तो ये सारे पॉइंट्स याद रखेंगे। फिर गर्म कपड़े जो मैंने बताया किसने दिया था, तो लामो। फिर कहाँ से स्टार्ट किया जर्नी, ये सारे चीज़ों को मैं डिस्कस करूँगा। तो इस सारे चीज़ों को आप इस माइंड में कीप करके रखेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट, जब वो दबाव जब फील करते हैं तो उस समय लगभग दोपहर का दो बजे होते हैं और वो दोपहर का दो उनको मतलब उनको फील होता है कि उनको भूख लगी है, तो भोजन करने के लिए रुक जाते हैं और उनके सर में थोड़ा सा हेडेक भी होने लगता है, ठीक है। अभी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वो दोपहर के भोजन के लिए कहाँ रुके, तो दोपहर के भोजन के लिए एक छोटे शहर होड़ में पहुँचते हैं और वहाँ पर रुक जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर एक कैफ़े होती है, उस कैफ़े में वो बैठते हैं, है ना, और वहाँ पर थोड़ा चाय पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं। फिर उसके बाद वो अपने कार को थोड़ा बहुत जो गाड़ी होती है उनका वो ठीक ठाक करते हैं, ठीक है। फिर उन लोग लहासा के लिए निकल पड़ते हैं। लेखक यहाँ पर ये भी बताने की कोशिश किए हैं कि जो टेस्ट वहाँ पर उन्होंने जो रुका होर होर उनको पसंद नहीं आया, मतलब होर को उन्होंने उतना अच्छे से नहीं बताया कि वो होर एक ऐसी आ, आ, मेसी जगह थी, मतलब इन्होंने बताया है ऐसा। फिर वो अपने जर्नी को आगे बढ़ाते हुए वो दर्चन पहुँच जाते हैं। दर्चन के गेस्ट हाउस में वो रुकते हैं क्योंकि रात हो चुकी होती है, आ, मौसम में थोड़ा बदलाव होता है, ठंड सर्द बढ़ गई होती है, जिसकी वजह से उनको थोड़ा सा हेडेक मैंने आपको बताया था, ये सभी चीज़ें होने लगती है, जिससे वो एक तिब्बती जो <clears throat> medical में जाते हैं अपने आप को दिखाने के लिए, तो वहाँ जाने के बाद उनको पाँच दिन के लिए दवा दी जाती है। ये सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हो गए। वो जाते कहाँ पर है, तो मेडिकल, तिब्बती मेडिकल <clears throat> hospital में। उसके बाद फिर वो उनको दवा कितने दिन के लिए दी जाती है, तो फाइव डेज़ के लिए। तो ये सारे पॉइंट्स को आप याद रखेंगे। जब वो दवा लेकर सुबह उठते हैं तो वो काफ़ी बेहतर फील करते हैं और वहाँ का जो दार्चन दार्चन का वो आनंद लेते हैं। फिर वहाँ पर एक तीर्थयात्री से तीर्थयात्री नोरबू से उनकी मुलाकात होती है, ठीक है। और कह सकते हैं कि दार्चिन जो जगह है वहाँ पर कोई भी तीर्थयात्री नहीं था, है ना, तो इसलिए वो नोरबू से मिलते हैं और नोरबू से ही वो बात करते हैं। KVS में ये भी एग्जाम्स में पूछ ली जाएगी कि जब वो रुके थे आपका होर में, तो वो जो टेंट था, टेंट के अंदर उन्होंने क्या खाया था, तो टेंट के अंदर उन्होंने नूडल्स खाई थी, ठीक है ना, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे हम आपको बता दें जो मानसरोवर जो लेक है, चार महान भारतीय नदियों के स्रोत के रूप में उसको बताया गया। वो चार, जैसे कि आपको एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं कि मानसरोवर झील जो है कितनी नदियों के से घिरा पड़ा है या उससे निकलती है, तो सिंधु, गंगा, सतलज और ब्रह्मपुत्रा, है ना।
एग्जाम्स में ये भी पूछ लिए जाएंगे कि नोरबू से आखिर उन्होंने बात क्यों किया। आपको पता होना चाहिए जो ट्रैवलर, जो आपका Author है वो इंग्लिश, अ, इंग्लैंड के हैं और वो मतलब इंग्लिश बोलते हैं, तो कह सकते हैं कि उनको इंग्लिश बोलने वाला कोई चाहिए था साथी, ताकि उनका पूरा सफ़र जो है अच्छे से कट सके। तो बुक्स निकाल कर पढ़ रहे होते हैं कैफ़े में बैठकर, तो नॉर्बू ने देखा, आकर देखा तो उन्होंने पूछा कि क्या आप इंग्लिश जानते हो, इंग्लिश से हो? तो इस तरह से बुक को देखकर उन दोनों भी, क्योंकि नॉर्बू भी वो चीज़ें मतलब इंग्लिश जानता था, ठीक है। फिर नॉर्बू भी एक रिसर्च करने आया था, वो मानसरोवर जो कह सकते हैं या फिर कैलाश पर्वत जो है उसका उस रास्ते को वहाँ पर उन्होंने रिसर्च करने आया था। तो दोनों का इंटेंशन एक ही था, एक को रिसर्च करना था, एक को, अ, जो जर्नी है उसका मज़ा लेना था। तो दोनों की दोस्ती हो जाती है और आगे उन लोग बढ़ते हैं, क्योंकि दोनों अंग्रेजी में स्पीक करना जानते थे। तो इस तरीके से वो पहुंच जाते हैं, बात करते करते वहाँ कोरा परफॉर्म करते हैं। तो अब आगे हम बात करते हैं इसको और डिटेल में जानने के लिए, और भी मेरा वीडियो आप देख सकते हैं प्ले स्टोर में जाकर, ठीक है। तो अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि आखिर कौन-कौन से, अ, किस टाइप के एमसीक्यू आपके KVS एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। अगर ज़्यादा हम इसको डिटेल में और ज़्यादा बताएंगे तो आपकी ये वीडियो ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगी, लेंदी हो जाएगी, ठीक है। तो हम चलते हैं अब क्वेश्चंस पर। अब यहाँ पर क्वेश्चंस पर आते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, how does the author explain the morning when the author leaves for Mount Kailash. Author ने उस मॉर्निंग को कैसे एक्सप्लेन किया है जब वो माउंट कैलाश पर थे। तो ये सारे चीज़ों को उन्होंने किस वे में एक्सप्लेन किया। आपके सामने ऑप्शन ये रहा, परफेक्ट ब्लू स्काई के रूप में, pink clouds, rose petals in air, या बोथ ए एंड बी। तो उन्होंने परफेक्ट ब्लू स्काई और पिंक क्लाउड्स दोनों के रूप में उन्होंने एक्सप्लेन किया है मॉर्निंग को, ठीक है। तो पहला यानी डी ऑप्शन is correct होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए क्वेश्चन यहाँ पर आ गया कि who gave warmer cloth to author. Author को वार्मर क्लोथ किसने दिया था? मैंने आपको बताया था ना कि इस टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। तो लामो ने, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? लामो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Why Daniel declare author as a Drokpa? तो ऑप्शन ए है because he was looking typical nomad. Nomad का मतलब होता है एक, एक जगह से दूसरी जगह घूमने वाला। अब Tibet regions after wearing warm clothes. Option B because he was starting journey to Mount Kailash. Option C because author was going to experience life like Drokpas. या option D because he was having Drokpas food since many days. तो यहाँ पर ऑप्शन ए is correct हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए।
क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। Who among them knew the shortcut for Mount Kailash, किसने कहा? तो यहाँ पर आपको पता ही होना चाहिए, तो टेस्टन ने कहा था, ठीक है, टेस्टन। नेक्स्ट आगे देखते हैं। What is a Kyang? Kyang क्या है? तिब्बतियन डॉग था, या वाइल्ड एस है, या रॉकी प्लेन्स है, या टेनेट्स है? तो आप ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका वाइल्ड एस हो जाएगा answer, option B. Okay, who waved after looking at author's car? Authors के कार देखने के बाद कौन उसके पीछे लगा? नॉर्बू, क्यांग, डोरकबाज या ऑल ऑफ देम? तो ऑप्शन सी इज करेक्ट, ठीक है। तो सी डॉगबाज, यहाँ पर डॉग की बात हो रही है, जो बड़े बड़े जबरे वाली, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Who is the standing guard in rocky mountainous region of Tibet? Cafe owner, Kyang, Tibetan mastiff या ड्रोकबाज? तो option C is correct answer. Tibetan mastiff जो था स्टैंडिंग गार्ड के रूप में काम करते थे, है ना, टेंट को गार्ड देखते थे, देख रेख कर रहे थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। What happened, क्या हुआ when 15 metres of snow came in front of the car? 15 metre snow जो है कार के सामने जब आया तो क्या हुआ? They decide to contact government authority to clear the snow, या फिर they took the alternate route, या option C they put the car on the snow, या Testen and Daniel jump quickly and start clearing the snow. तो यहाँ पर तीन ऑप्शन तो होगा ही नहीं, ठीक है। तो लास्ट टेस्टन और डैनियल जो थे उन्होंने तुरंत क्विक जंप किया और आगे का जो 15 मीटर जो स्नो कार के सामने आ गए थे उसको हटाने की कोशिश किया। Option D is correct answer. Okay, question number nine में देखते हैं। At 5400 metres above sea level what relief did author get from gulps of water? तो from fainting, from headache, with thirst या बोथ एंड सी। तो ए हो जाएगा, option A is correct. Headache होने लगा था, 5240 ये भी था और उससे ऊपर गए 500 तो उनका हेडेक बढ़ चुका था, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। What did the author consume near dry salt lake, है ना, सॉल्ट जो ड्राई सॉल्ट लेक था उसके नज़दीक उन्होंने क्या खाया? तो मैंने आपको बताया था नूडल्स खाया था उन्होंने, यानी option C is correct. और क्वेश्चन नंबर 11 को देखते हैं। Which place was awful and miserable to narrator? कौन सा प्लेस ऑथर के लिए ऑफुल और मिजरेबल रहा? तो आपका ऑप्शन मैंने बताया था पढ़ाते समय Summary, डार्चिन, मानसरोवर, लाशा और हुर, आपको मालूम होना चाहिए। आंसर दीजिए फटाफट, Darchen correct answer. Next question है, which of the following rivers does not originate near Mansarovar? इनमें से कौन सा रिवर जो है मानसरोवर से ऑरिजिनेट नहीं होते हैं? ब्रह्मपुत्रा, यमुना, गंगा, इंदस। तो इसमें से तीन रिवर ऑरिजिनेट होते हैं, ब्रह्मपुत्रा ऑरिजिनेट होता है, गंगा ऑरिजिनेट होता है, इंदस ऑरिजिनेट होता है, यमुना। तो ऑप्शन यमुना जो ऑरिजिनेट नहीं होता है इसलिए यही आंसर होगा, ऑप्शन Yamuna. Okay, correct answer is B. दोस्तों ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, आप इसको अच्छे से देख लीजिए, ठीक है, वो एक से ज़्यादा बार देख लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13 को देखते हैं। Who was Ekai Kawaguchi? Ekai Kawaguchi क्या था? तो और cafe owner, first to climb Mount Kailash, Japanese monk या fatty man who met author in cafe. तो जापानीज मोंक थे। कौन थे? जापानीज मोंक, यानी option C is correct answer. चलिए फटाफट करते हैं। Where does author spend his restless night, है ना, Author ने रेस्टलेस नाइट में कहाँ रुका, किस जगह पर रुका था, बताइए बताइए फटाफट आंसर आपका। तो ऑप्शन बी डार्चेन, है ना, डार्चेन, होर, ये सभी जगह उनको पसंद नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन 15 को देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है why there were no pilgrimage along with author on his way to Mount Kailash, है ना, नो पिलग्रिमेज, उनके साथ कोई भी पिलग्रिमेज, कोई भी तीर्थयात्री नहीं था Author के साथ। जो माउंट कैलाश के रास्ते पर चल रहे थे तो उनके साथ कोई भी नहीं था। आखिर ऐसा क्यों? <clears throat> इसलिए क्योंकि ही रीच्ड there early, वो पहले मतलब ऐसे सीजन में गए थे जिस समय बहुत कम पिलग्रिमेज, रोज पिलग्रिमेज लोग जो हैं कैलाश मानसरोवर के लिए घूमने जाते हैं, ठीक है, मानसरोवर नहीं कैलाश, माउंट कैलाश के लिए, पर्वत कैलाश के लिए घूमने जाते हैं। समझ में आ रही बात है। क्वेश्चन नंबर 16 को देखते हैं कि where did the protagonist meet Norbu, है ना, <clears throat> Norbu से uh, जो प्रोटागोनिस्ट मतलब जो Author हैं वो कहाँ पर मिले? तो 16 का ए हो जाएगा, यानी कैफे में, कैफे में उनकी मुलाकात हुई थी नॉर्बू से। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा 17, what is kora? कोरा क्या है? ये मैंने आपको बताया था कि कोरा एक मेडिटेशन परफॉर्म्ड है, बुद्धिस्ट बिलीवर्स, बुद्धिस्ट का ऐसा मानना है कि ये एक स्पिरिचुअल मेडिटेशन परफॉर्मिंग है जो बुद्धिस्ट लोग करते हैं, जनरली सभी लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी is correct 17 का। नंबर, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं 18। अब क्वेश्चन ये पूछा, सारा मैं आपको इसमें करवा दूंगा, Summary नहीं भी आप देखेंगे तो आपको क्वेश्चन इतना रहेगा कि आप कर लेंगे अच्छे से। Who are ड्रोकवाज? ड्रोकवाज कौन था? तो आपका हिल ट्राइब, एक हिल ट्राइब की बात हो रही, सॉरी उससे मैंने डॉगी बोल दिया था जबरे वाला, तो यहाँ पे हिल ट्राइब होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 को देखते हैं। Why was the protagonist, protagonist का मतलब होता है जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो इसमें इंपॉर्टेंट रोल राइटर है जो एक जर्नी पर निकले हुए हैं। Facing communication problem in Darchen, उन्होंने डार्चेन में क्या प्रॉब्लम फेस किया, तो <clears throat> इसका आंसर देख लो आप। As he never wanted to talk to local, या as he was always busy in his meditation, या as no one knew English, या नॉन ऑफ the above. तो ऑप्शन सी is correct हो जाएगा। कोई भी इंग्लिश बोलना नहीं जानता था, इसलिए उन्हें प्रॉब्लम हो रही थी सफ़र को आगे तय करने में।
दोस्तों आप बताओ वीडियो कैसा लग रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। What did the Tibetan doctor give him, है ना, तिब्बतियन डॉक्टर ने उन्हें क्या दिया? तो आपको पता होना चाहिए option A is correct, a five day course medicine in a brown envelope. Brown envelope में पाँच दिन के लिए उन्हें दवा दिया था खाने के लिए, ठीक है ना। चलिए option A is correct. Next question पर आते हैं। आपको 25 क्वेश्चंस मैं आज के वीडियो में करवा रहा हूँ, तो आप देखेंगे। Where did Tacitus take the protagonist to seek medical help, तो इसका ऑप्शन क्या होगा आंसर? तो ए डार्चेन मेडिकल कॉलेज। वहाँ पर डार्चेन मेडिकल कॉलेज था, वहीं पर वो गए थे जब बीमार उनको फीलिंग मतलब इलनेस फील कर रहे थे। तो देखिए क्वेश्चन आ गया 22, मैंने बताया था कि इस टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम्स में आ सकते हैं। तो देखिए what are the names of four river that lakes Mansarovar consist of, तो आपको आंसर क्या होना चाहिए? C the Indus, Ganga, Sutlej and Brahmaputra. Yamuna नहीं होगा, जिसमें यमुना होना उसको एलिमिनेट कर दो आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन ट्वेंटी थ्री को देखते हैं। At which place did the protagonist wait for Tacitus while he was gone to fix the puncture tyre? तो बार बार मैं यहाँ पर प्रोटागोनिस्ट की बात आ रही है, तो यहाँ पर Author की बात हो रही है, निक मिडल्टन, याद रखेंगे निक मिडल्टन। तो at which place did the protagonist wait for Tacitus while he was gone to fix the puncture tyre, तो किस प्लेस पर वेट किया उन्होंने? तो ऑप्शन देखेंगे आगे। Horse cafe inside the car, at road side near lake, at car tyre shop. तो हॉर्स कैफे के नज़दीक, ठीक है। तो option D is correct. Next question पर चलते हैं, ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर आपके सामने ये रहा। What was an old route from Lhasa to Kashmir, वो पुरानी रूट क्या है जो लहासा से कश्मीर की तरफ जाती है? तो option A is correct, east west highway. East west highway is correct answer, यानी option A is correct. Next question, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने and the last for today. What were the protagonist Daniel and Tacitus doing when they saw the snow? तो यहाँ पर बात हो रही है कि what were the protagonist Daniel and Tacitus doing when they saw the snow? तो option C is try to move smoothly over snowy surface, option C is correct. Okay, तो आज के वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन था। आप मुझे बताएंगे कमेंट करके आपको ये वीडियो कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, तब तक अपनी तैयारी जारी रखें। जय हिंद दोस्तों।